क्या आपके या आपके प्रियजन के शरीर पर इस तरह के छोटे-छोटे से मांस के टुकड़े हैं जिनको हम मोल्स कहते हैं, मस्से कहते हैं, skin tags कहते हैं? कई लोगों के शरीर में ये स्किन कलर का होता है और कईयों में बिल्कुल काले रंग का हो जाता है। जी हाँ, का-, काफ़ी लंबा स्पेक्ट्रम है इसके कलर का। बहुत से लोगों के शरीर में ये क्लस्टर के रूप में गर्दन पर, हाथों पर, पीठ पर या हाथों के नीचे भी पाया जाता है। अगर आपके शरीर पर कहीं पर भी Dark Spots, पिगमेंटेशन या फिर इन skin tags की समस्या है तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा एडुकेटिव साबित हो सकती है। आप अपने आप को अवेयर कर सकते हैं, अलर्ट रख सकते हैं और सही समाधान क्या करना है, कब करना है, कितना करना है, कैसे करना है, इसके बारे में विचार विमर्श कर सकते हैं। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। आइए जानते हैं what all needs to be done. Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और काफ़ी पॉजिटिव हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरा नाम है प्रेरणा, चैनल का नाम preity prerna। बेहतरीन डीआईवाई रेमेडीज मैं यहाँ अपने परिवार के साथ शेयर करने के लिए आती हूँ। अगर आप चैनल को एक्सप्लोर करेंगे तो यकीन मानिए आपको बहुत सारे रीजंस मिलेंगे कि क्यों आपको हमसे जुड़ना चाहिए और बेहतरीन सी डीआईवाई रेमेडीज गाते गुनगुनाते हमारे साथ एंजॉय करनी चाहिए। जब आप इत्मीनान कर लें कि भाई गजब का चैनल है तो नीचे लाल रंग का बटन है जिस पर सब्सक्राइब लिखा है, आप उसको क्लिक कर दीजिए। कोई चार्ज नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पर हमारा साथ मिलता है। बगल में बेल आइकन है, अगर आप उसको क्लिक करते हैं तो मेरी फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते हैं और आप जल्दी से यहाँ पहुँच पाते हैं। तो हमें आपका इंतजार रहेगा, जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ कि घर पर आसानी से आप कैसे अपने आप को अवेयर कर सकते हैं, एडुकेट कर सकते हैं और क्या remedial actions ले सकते हैं अगर आपके शरीर पर ये छोटे-छोटे से दाने हैं। देखिए, दाने नहीं बोला जा सकता क्योंकि इनका शेप अलग-अलग प्रकार का होता है, इसीलिए आज मैं विस्तार में बात करने वाली हूँ skin tags के बारे में। जहां पर भी ये जो skin tags आए हैं, you need to understand कि ये एक डिसऑर्डर है। आपका शरीर आपसे कुछ कहना चाह रहा है कि कुछ गड़बड़ है अंदर। अब क्या गड़बड़ है? हमारे शरीर में जो भी गड़बड़ होती है ना, वो हमारे हॉर्मोन्स के आसपास होती है समवेयर। मैं आपको बस मोटा-मोटा बता रही हूँ। अगर आपके शरीर में आपका पैंक्रियाज ठीक से काम नहीं कर रहा है तो ये skin tags की समस्या आपके शरीर में आती है। अब पैंक्रियाज क्या करता है? पैंक्रियाज आपके शुगर को रेगुलेट करता है। अगर हम तो डायबिटिक नहीं है लेकिन फिर भी हमें स्किन टैग है। ज़रूरी नहीं है कि आप डायबिटिक हो तो ही आपको स्किन टैग होगा। कई बार हमारा शरीर जो इंसुलिन प्रोड्यूस होता है, मतलब पैंक्रियाज जो जूस प्रोड्यूस करती है, उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाता है। तो बस आप इतना समझ जाइए कि पैंक्रियाज की हेल्थ ठीक नहीं है, इसलिए skin tags हो रहे हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको सही डाइट, अच्छा एक्सरसाइज करना है, अपना दिनचर्या अच्छा रखना है। हर चीज़, हर चीज़ का सोल्यूशन है a good and healthy diet and a good and healthy lifestyle. अगर आप ये कर लेते हैं, आपके हार्मोन्स कभी गड़बड़ाएंगे ही नहीं।
हॉर्मोन्स और कुछ नहीं है, आपका गलत लाइफस्टाइल, आपका गलत सोचने का तरीका, आपका गलत खान पान का तरीका, बस यही है। इसको सुधार लीजिए, आपके पैंक्रियाज खुश रह जाएंगे और ये skin tags गायब हो जाएंगे। समझ में आया? तो क्या करना है, remedial actions मैं बता रही हूँ, पर ये बेस है, ये कोर है जो आपको समझना ही पड़ेगा और अगर आप समझ जाएंगे तो ये जड़ से खत्म हो जाएंगे। remedial actions से भी ये हटेंगे लेकिन वापस नहीं आएंगे अगर समझ में आ जाएगा कि क्या गड़बड़ थी और क्यों ये आए थे। समझ में आया? तो पैंक्रियाज की हेल्थ का आप ख्याल रखिए। हमारे शरीर पर बहुत सारे निशान होते हैं, कभी हम पिंपल फोड़ देते हैं, कभी कुछ कभी कुछ, लेकिन अगर आपके शरीर में बचपन से ही जब आप पैदा हुए हैं कोई तिल है जो कि बिल्कुल गोलाकार है, तो इससे आपको डरने की कतई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये आ, मतलब जेनेटिकली आपको मिला हुआ है, आपके जीन्स में इसकी इंफॉर्मेशन है और ये आपको किसी भी प्रकार से उम्र की किसी भी दहलीज में परेशान नहीं करेगा। Good to go. इनको आप ब्यूटी मार्क्स भी कह सकते हैं अगर ये आपके चेहरे पर, आपकी गर्दन पर, आपके शोल्डर्स पर है तो। अगर मतलब ऑब्वियस सी बात है, कुछ लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा you know प्रतीत होता है, लोग बनवा रहे हैं आजकल ब्यूटी मार्क, जी हाँ। इसीलिए अगर किसी के चेहरे पर है तो प्लीज़ इसको छेड़ने की गुस्ताखी मत कीजिए। बहुत सारे लोग मेकअप से छुपा रहे हैं या समथिंग और the other, please don't do it. अगर आपके शरीर में ये जो आ, मोल है, जो जिनको हम तिल बोलते हैं नॉर्मली, ये अपना आकार बदल रहे हैं, अपना डायमीटर बदल रहे हैं, इनकी बाउंड्री चेंज हो रही है, इनका टेक्सचर चेंज हो रहा है, इनका कलर चेंज हो रहा है, तो प्लीज़ बी विजिलेंट। मैं चाहती हूँ मेरा परिवार एडुकेटेड रहे, अवेयर रहे कि ये पहला स्टेप होता है स्किन कैंसर की शुरुआत का। देखिए, I am not saying कि है ना छोटी सी परेशानी को आप बोले अरे स्किन कैंसर हो गया, बिल्कुल नहीं, लेकिन अवेयरनेस होना बहुत आवश्यक है। इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आपके शरीर में, बहुत सारे लोगों के यहाँ बहुत सारे तिल होते हैं, एक ही जगह पर you know काफ़ी गुच्छा सा बन जाता है, तो उस पर आपको नज़र रखनी चाहिए। भाई आपका शरीर, आप रोज़ क्रीम लगा रहे हैं, रोज़ मुँह धो रहे हैं, तो थोड़ा सा इसके लिए विजिलेंट रहना, अलर्ट रहना आवश्यक है, ठीक है। इसके अलावा अगर ये उभरे हुए हैं, मतलब एक होता है शरीर में बिल्कुल फ्लैट है, नहीं दिख रहे, पता नहीं चलता है, लेकिन अगर ये उभरने लगते हैं तो इनको हम Moles कहते हैं, जो कि बर्थ मार्क नहीं होते, बचपन से नहीं होते, ये हमारे अडल्टहुड में हमें you know उभरते हैं और फिर ये बढ़ना शुरू कर देते हैं। अगर ये नॉर्मल नॉमिनल हाइट तक आते हैं तब तक तो it's fine, लेकिन जब ये बहुत ज़्यादा बड़े होने लग जाते हैं कि मतलब फेस में सबसे पहले इन्हीं पर नज़र पड़ रही है, तो आप इसको ऑपरेट भी करा सकते हैं। डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाइए, उनको अपनी जो भी दुविधा है वो बताइए और वो बहुत आसानी से एक नमिंग क्रीम लगाते हैं जिससे ये सुन्न हो जाता है आपका वो एरिया जहाँ पर भी आपको है, और वो उसको कट कर देते हैं।
इस प्रोसीजर से मोल का निशान रह जाता है, कालापन वहाँ रह जाएगा, लेकिन वो बढ़ने वाली जो प्रक्रिया है वो बंद हो जाएगी, आप फ्री हो जाएंगे। डन। अगर ये बहुत छोटे-छोटे से क्लस्टर्स हैं तो इसको आप घर पर ट्राई कर सकते हैं कि क्या किया जा सकता है, जो हम आज करने वाले हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि समस्या थोड़ी ज़्यादा है, आप घर पर एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहते, तो सबसे अच्छा विकल्प है कि डॉक्टर के पास जाया जाए और इसको फिक्स कराया जाए। समझ में आ गया? No experimentation on yourself. अगर कॉन्फिडेंट हैं तो अपने ऊपर काम कीजिए, अदरवाइज सीधा डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। इसके बाद remedial action के लिए step number one is wiping it off. जहां पर भी एक क्लस्टर की तरह होते हैं हमेशा, अच्छे से इसको एक साफ कपड़े से गुनगुने पानी में डुबा के और अच्छे से निचोड़ के और फिर वाइप ऑफ कीजिए। गुनगुना पानी क्या करेगा, डर्ट एंड जर्म्स को तो हटाएगा ही, लेकिन आपके पोर्स को ओपन कर देगा ताकि जो भी remedial action आप कर रहे हो वो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट दे। ओके, इसके बाद आता है स्टेप नंबर टू, जिसके लिए आपको एक पेस्ट अपने लिए रेडी करना है। इसमें आपको चाहिए बेकिंग सोडा, जी हाँ, बेकिंग पाउडर नहीं, baking soda which is a little bit stronger. और इसमें आपको लेना है कैस्टर ऑयल, अरंडी का तेल। आपको पता है कि अरंडी का जो तेल होता है ना, कैस्टर ऑयल, इसका कॉन्स्टिट्यूएंट और आपके शरीर का जो स्किन का कॉन्स्टिट्यूएंट है ये ऑलमोस्ट सेम होता है, मतलब पूरक है दोनों एक दूसरे के, आपका स्किन और अरंडी का तेल, इतनी ज़्यादा सिमिलैरिटी होती है। तो इन दोनों को अच्छे से जस्ट थोड़ा सा आपको लेना है बेकिंग सोडा। Let's say आपने वन फोर्थ टेबल स्पून लिया है, तो आप वन फोर्थ ही कैस्टर ऑयल लेके एक थोड़ा सा पेस्ट बना के टूथपिक की हेल्प से, मतलब टूथपिक प्रिक कर सकती है, तो I would suggest कि आप ईयरबड की हेल्प से लीजिए और सिर्फ टैग जहाँ जहाँ पर है वहाँ पर लगाइए, राइट। इतना अगर आप करेंगे तो आपको ये आपको रोज़ करना है और कुछ वीक तक करना है। ये वन डे Remedy नहीं है, वन डे में टैग्स नहीं हटते। There are more poignant ways जो मैं अभी आपको बताऊंगी, लेकिन उसके लिए बहुत ज़्यादा ध्यान रख के वो करना होता है, तो मैं वो आराम से आपको समझाती हूँ। इस Remedy के लिए इसको आप पेस्ट को सिर्फ टैग्स के ऊपर लगाएंगे एंड रहने देंगे फॉर ओवरनाइट। अब क्या हो रहा है, बेकिंग सोडा बहुत स्ट्रॉन्ग बेस होता है। साइंस वाले बच्चे मम्मी पापा को समझाइए बेकिंग सोडा क्या है। बेकिंग सोडा बहुत, जैसे मतलब एसिड्स में स्ट्रॉन्गेस्ट होता है, मतलब एसिड कितना स्ट्रॉन्ग होता है हम सब जानते हैं, उतना ही स्ट्रॉन्ग बेसिस भी होते हैं, और ये बेस है, ये आपके टैग को कमज़ोर करता है ताकि आपके you know मतलब हार के छोड़ दे शरीर को, मतलब लिटरली टूट के गिर जाएगा, जी ये होता है। लेकिन आसपास की स्किन इरिटेट हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है, इसीलिए हमने कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल किया है जो कि उसको सूद आउट करेगी। तो ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही पावरफुल Remedy है अगर आप सही ढंग से इसको एग्जीक्यूट करें तो।
समझ में आ गया? लेकिन इसको अच्छे से लगा के हम तो पोंछ देते हैं या रगड़ जाता है या वट एवर इट इज़, तो आप इसको कवर भी कर सकते हैं। आप इसको किसी कपड़े से या किसी रुई से ढक कर रख सकते हैं ताकि वो वहाँ रहे, सस्टेन करे for a longer duration. Overnight रख सकते हैं तो ओवरनाइट रख लीजिए, या दिन भर रख सकते हैं तो दिन भर रख लीजिए, आपकी मर्जी है। और कुछ समय के पश्चात आप देखेंगे कि ये झड़ना शुरू हो रहा है, क्योंकि बेकिंग सोडा बहुत स्ट्रॉन्ग होता है और आपके स्किन टैग शरीर से अलग होने लग जाते हैं। डन। नाउ लेट्स से कि हमने ये remedial actions कर लिया फॉर अ गुड थ्री वीक्स, लेकिन कोई चेंज नहीं आया, यानी कि इस Remedy से आपको फ़र्क नहीं पड़ रहा है। जी हाँ, थोड़ा सा पेशेंट रहना पड़ेगा, लेकिन अगर फ़र्क नहीं पड़ रहा है तो हम थोड़ा स्ट्रॉन्गर डोज का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि हो सकता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड या फिर एप्पल साइडर विनेगर, या अलग-अलग, मतलब एक साथ नहीं करना, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। या तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड या फिर, अ, एप्पल साइडर विनेगर, दोनों आपको केम-, अ, फार्मेसी में आराम से मिल जाएंगे। टूथपिक से आप अगेन, अ, ईयरबड से आप इसको लेंगे और सिर्फ अपने टैग्स पर लगाएंगे। ये अब एसिड क्या कर रहा है, या तो आप, अ, बेस यूज़ करेंगे या एसिड यूज़ करेंगे। एसिड यूज़ करेंगे तो ये बहुत आपकी जो सेल्स है ना उनको बिल्कुल सप्रेस करके अलग कर देता है। पर्पज़ यही है कि स्किन टैग अलग हो जाए आपके शरीर से, जो कि सफोकेट करके ही होता है। तो आप ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर वो काम नहीं करता है तो। अब फ़र्ज़ कीजिए हमने ये भी ट्राई किया दो वीक के लिए, तभी भी कोई रिजल्ट नहीं आया, तो आई वुड इंसिस्ट कि अब कोई भी एक्सपेरिमेंटेशन ना करें, वो अगरबत्ती एंड ऑल प्लीज़ नहीं करना है घर पे। डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाइए और उनको अपना स्किन टैग दिखाइए, वो आपको सही तरीका बताएंगे कि कैसे आप इससे निजात पा सकते हैं। डन। अनदर वे जो कि कारगर रहा है, मैंने खुद लोगों से सुना है कि भाई हाँ उन, उनके लिए भी ये कारगर रहा है, इसके आप अपने स्किन टैग को एक नीट एंड क्लीन थ्रेड से ज़ोर से बांध सकते हैं फॉर फ्यू डेज। मतलब बांध के रखना है, जैसे आज बांध दिया फॉर सम टाइम, फिर खोल दिया, रहने दिया, फिर नेक्स्ट डे फिर से बांधा एंड सो ऑन। तो वो सफोकेट हो जाता है क्योंकि ब्लड का सर्कुलेशन वहाँ नहीं जाता, तो भी वो कट के गिर जाता है। लेकिन, लेकिन क्योंकि मैंने ये कभी किसी पर ना तो ट्राई किया है, ना मैं इसके लिए वो कर सकती हूँ, बट मैंने सुना है लोगों से कि उनके लिए ये कारगर रहा है, तो आई वुड जस्ट से कि आप ट्राई कर सकते हो, बिकॉज जिन, जिनसे मैंने सुना है वो I could rely on them, तो मैं आपको बता रही हूँ। लेकिन प्लीज़ बी विजिलेंट, अगर आप इसको लगता है कि आप नहीं कर सकते हैं खुद, तो प्लीज़ डर्मेटोलॉजिस्ट को ही दिखाइए, खुद एक्सपेरिमेंटेशन करके अपने ऊपर कोई भी नुकसान मत कीजिएगा, is what I can suggest. Now answering few questions around the remedy, क्या बच्चे इस Remedy का इस्तेमाल कर सकते हैं? देखिए skin tags किसी को भी आ सकते हैं, बच्चों को भी आ सकते हैं, बड़ों को भी आ सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए I would not suggest any strong remedy, कदापि नहीं। डॉक्टर के पास जाइए, डॉक्टर आपको सही तरीका बताएंगे जो कि, अ, मेडिसिन्स के थ्रू और नॉर्मली यू नो ऑइंटमेंट्स के थ्रू इसको हटा देगा। तो प्लीज़ बच्चों पर ये एक्सपेरिमेंटेशन कदापि नहीं करनी है। डन।
नंबर टू, क्या इसके कोई साइड इफेक्ट हैं? आप बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड और बहुत ही स्ट्रॉन्ग बेस के साथ काम कर रहे हैं तो साइड इफेक्ट की तरह आपको वहाँ पर बहुत ज़्यादा ड्राइनेस फील हो सकती है, बहुत ज़्यादा ड्राइनेस। तो क्या करना है, हमेशा अपनी स्किन को मॉइस्चराइज करना है पोस्ट द Remedy. रात भर के लिए आपने एप्लीकेशन किया, next day morning wipe it off and moisturise. बहुत इंपॉर्टेंट है मॉइस्चराइजेशन। क्या हम नॉर्मली भी मतलब कुछ सूदिंग चीज़ कर सकते हैं पैरेलली? बिल्कुल कर सकते हैं। देखिए, आप बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड, बहुत स्ट्रॉन्ग बेस, बेस लगा रहे हैं उसको you know हटाने के लिए, तो पैरेलली आप एलोवेरा जेल का एप्लीकेशन वहाँ पर कर सकते हैं। कई बार ये जो skin tags होते हैं सिर्फ मॉइस्चराइजेशन से भी आपकी स्किन को हील करने में हेल्प करते हैं। तो एक्सटर्नल एप्लीकेशंस में आप ये सब रेमेडियल पैरेलली कर सकते हैं, नो वरीज एट ऑल। क्या हम बेकिंग सोडा और कैस्टर ऑयल का पेस्ट बनाकर रख सकते हैं? I would not suggest that. आप चाहते हैं कि स्ट्रॉन्गर Remedy हो, ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिले, तो हर बार नया बनाइए, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। दो आप बना के रख भी सकते हैं, आई एम नॉट सेइंग कि आप नहीं बना के रख सकते, लेकिन जो चीज़ फ्रेशनेस में होती है ना, baking soda is a very strong thing. अगर आप हर बार स्ट्रॉन्ग एप्लीकेशन करेंगे तो बेहतर और जल्दी रिजल्ट्स मिलेंगे। इसीलिए प्लीज़ आलस मत कीजिएगा, प्रॉब्लम है तो सही ढंग से सॉल्व कीजिएगा। तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरे परिवार को मेरी ये प्रस्तुति पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो लाइक करना है, लाइक करना नहीं भूल सकते हैं, और आना भी मत भूलिए। मैं देख रही हूँ आजकल ऑन एंड ऑफ आ रहे हैं, भाई चल जाएगा, ऐसा नहीं चलेगा, आना ही पड़ेगा टाइमली, और हमें बताना पड़ेगा कि प्रेरणा हम आ गए। आप सभी के मैसेजेस का मुझे इंतज़ार रहेगा, और please do not forget to share the video with your friends and family. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और preity prerna के चैनल से जुड़े रहिए। Lots of love, take care.